Hello guys, welcome to the channel. और आज की इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में गाइस हम डिस्कस करने वाले हैं अबाउट शिवलिंग की, ठीक है। एक ग्यारह सौ साल पुराना शिवलिंग जो कि खुदाई के दौरान मिला है, ठीक है, वियतनाम में ये मिला है। तो गाइस यही हम डिस्कस करने वाले हैं इसी शिवलिंग के बारे में, ठीक है। तो इसको एक डिटेल डिस्कशन यहाँ पर हम करेंगे, तो आप लोग मेक श्योर कि आप इसको पूरा देखिए। इसमें हम डिस्कस करेंगे कि कहाँ पर ये शिवलिंग मिला है वियतनाम में, और किसके द्वारा इसे कंस्ट्रक्ट कराया गया हो सकता है, और ये क्या रिप्रेजेंट करता है। तो ये सब आगे हम इस वीडियो में देखेंगे गाइस। तो मेक श्योर इस वीडियो को पूरा देखना, और अगर ये वीडियो अच्छी लगेगी तो इसको लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना गाइस। तो अभी बिना टाइम वेस्ट किए हुए शुरुआत करते हैं वीडियो की। ओके गाइस, तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं गाइस, ये खबर है सत्ताईस मई दो हज़ार बीस की, ठीक है। तो सत्ताईस मई दो हज़ार बीस को ये पता चला कि जो आर्क आर्कोलॉजिकल, ठीक है, आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया यानी कि ए एस आई है, तो आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा, ठीक है, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा वेडनेसडे को एक ग्यारह सौ साल पुराना मोनोलिथिक सैंडस्टोन शिवलिंग जो है वो प्राप्त हुआ खुदाई के दौरान, ठीक है। और ये प्राप्त हुआ जब यहाँ पर वियतनाम में एक कंजर्वेशन प्रोजेक्ट चल रहा था। अब गाइस कंजर्वेशन प्रोजेक्ट चल क्यों रहा था? तो कंजर्वेशन प्रोजेक्ट जो चलता है वो चलता है हमारी जो एंशिएंट साइट्स हैं, ठीक है, उनके प्रिजर्वेशन के लिए, उनके कंजर्वेशन के लिए जो है ये कंजर्वेशन प्रोजेक्ट चलता है। और इसी कंजर्वेशन प्रोजेक्ट के दौरान ही उन्हें एक शिवलिंग मिला है जो कि बताया जा रहा है कि ग्यारह सौ साल पुराना है, ठीक है। अब ये प्रोजेक्ट चल कहाँ रहा था? तो गाइज ये चल रहा था वियतनाम के चैम टेम्पल में, ठीक है, जो कि माइसन सेंचुरी में है। तो जो ये चैम टेम्पल है ये माइसन सेंचुरी में है, इसी में ये कंजर्वेशन प्रोजेक्ट का काम चल रहा था। अब बात करते हैं, ये तो अब हमने देख लिया, लेकिन अब हम बात करते हैं कि ये जो शिवलिंग है बेसिकली जो कि ग्यारह सौ साल पुराना बताया जा रहा है, ठीक है, तो किसके द्वारा इसको कंस्ट्रक्ट किया गया होगा? तो गाइज चंपा रूल, चंपा एम्पायर्स का इसमें नाम आता है गाइज, क्योंकि अगर हम बात करते हैं चंपा एम्पायर की, तो चंपा एम्पायर ने यहाँ पर रूल किया था फोर्थ सेंचुरी से थर्टींथ सेंचुरी में, जो माइसन सेंचुरी है जो कि क्वांग नाम प्रोविंस, ठीक है, क्वांग नाम प्रोविंस जो कि सेंट्रल वियतनाम में है। तो यहाँ पर जो रूलर थे वो चंपा एम्पायर के रूलर्स थे from fourth century to thirteen century, ठीक है। तो हम कह सकते हैं या यही माना जा सकता है कि इन्हीं के द्वारा, ठीक है, इन्हीं के द्वारा नाइन्थ नाइन्थ सेंचुरी में, ठीक है, यही बताया जा रहा है कि नाइन्थ सेंचुरी का ये शिवलिंग है, तो नाइन्थ सेंचुरी के आसपास चंपा एम्पायर के जो रूलर्स थे उनके द्वारा ही इसे जो है इसके कंस्ट्रक्शन का काम किया गया होगा, ठीक है। तो बात करते हैं थोड़ा इसके आगे की, तो इस तो जो गाइज अगर हम बात कर लेते हैं चंपा टेम चैम टेम्पल की, ठीक है। तो जो ये चैम टेम्पल है, ये जो टेम्पल है वो है डेडिकेटेड टू लॉर्ड शिवा। तो लॉर्ड शिवा को ये डेडिकेटेड टेम्पल्स है, टेम्पल है। और जो ये टेम्पल है गाइज, इसमें जो है जैसे डिफरेंट डिफरेंट नेम्स जो है गॉड को दिए जाते हैं, तो यहाँ पर वैसे लोकल नेम्स जो है वो दिए गए हैं, ठीक है, to the statue of Lord. But इसमें से एक मोस्ट इंपोर्टेंट जो है वो है भद्रेश्वरा, ठीक है। तो भद्रेश्वरा नाम दिया गया है, तो ये काफ़ी एक पॉपुलर है और बाकी नाम इनके लोकल नेम्स हैं जो कि वियतनाम में ही पॉपुलर होंगे, ठीक है। अब हम बात करें इस जानकारी की पुष्टि की, ठीक है। तो इस जानकारी को जो है पुष्टि इस जानकारी की करवाई, वो करवाई हमारे external affair minister mister S Jaishankar ने। एस जयशंकर द्वारा इसकी पुष्टि कराई गई इस खबर की, क्योंकि इन्होंने अपने ट्विटर हैंडल पे जो है इस चीज़ को शेयर किया था, इस पूरी स्टोरी को। और अगर हम बात करते हैं कि किस तरीके से आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, ठीक है, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का वियतनाम में जाना और वहाँ कंजर्वेटिव प्रोजेक्ट में हिस्सा लेना, ये शो करता है कि किस तरीके से जो इंडिया है वो कंटिन्यूअसली हेल्प कर रहा है, ठीक है, साउथ ईस्ट एशियन नेशंस की हेल्प कर रहा है India for in the preservation और रिस्टोरेशन वर्क में, ठीक है। एंशिएंट साइट का जो भी प्रिजर्वेशन और रिस्टोरेशन वर्क्स वहाँ चल रहा है साउथ ईस्ट नेशन में, वहाँ हम कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं इंडिया एक रोल निभा रहा है उनकी हेल्प करने में, ठीक है गाइस। तो ये काफ़ी अच्छी खबर है और इस सब से हमें पता चलता है, जैसे हमें जो भी चीज़ें मिली चैम टेम्पल के जो कंजर्वेटिव प्रोजेक्ट वहाँ चल रहा है, तो इससे हम कह सकते हैं कि किस तरीके से हम वियतनाम और इंडिया क्लोजली बाउंडेड हैं, ठीक है, सिमिलर कल्चर से, सिमिलर कल्चर वहाँ पर हुआ करता होगा, ठीक है, एक टाइम से। तो हम कह सकते हैं एक कॉमन सिविलाइजेशन इंडिया और वियतनाम के बीच, या बाउंडेशन बिटवीन the civilisation हम कह सकते हैं इंडिया और वियतनाम की। तो ये काफ़ी एक अच्छी बात है। और अगर मैं बात करता हूँ मेजॉरिटी रिलीजन जो कि वियतनाम में है, तो वो है बुद्धिस्ट, ठीक है गाइस। तो बुद्धिस्ट रिलीजन वहाँ जो है काफ़ी पॉपुलर है या मेजॉरिटी रिलीजन है, और हम कह सकते हैं कहीं ना कहीं बुद्धिज्म के जो फुट स्टेप्स थे वो भी इंडिया से ही निकले, और इंडिया के बाद ही जो है बुद्धिज्म जो है वो काफ़ी पॉपुलर रिलीजन हुआ। तो हम कह सकते हैं शायद उससे पहले वहाँ भी, जो कि हिंदुइज्म की अगर हम बात करते हैं तो ओल्डेस्ट रिलीजन माना जाता है, तो हम कह सकते हैं कि वहाँ भी हिंदुइज्म का कहीं ना कहीं एविडेंस इससे मिलते हैं कि हिंदुइज्म भी एक टाइम पे वहाँ पर काफ़ी पॉपुलर हुआ करता होगा। तो गाइज अब हम बात करते हैं थोड़ा बहुत जिसके द्वारा ये ढूंढा गया, यानी कि हमारी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की। तो गाइज अब अगर हम बात करते हैं आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की, तो हम तो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की जो स्थापना हुई थी, यानी कि इसका एस्टेब्लिशमेंट ईयर है अठारह सौ इकसठ में। अठारह सौ इकसठ में आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का एस्टेब्लिशमेंट किया गया था बाय अलेक्जेंडर कैनिंघम, ठीक है, अलेक्जेंडर कैनिंघम द्वारा इसको एस्टेब्लिश किया गया था। और यही और guys archaeological survey of India के जो फर्स्ट डायरेक्टर जनरल थे वो भी अलेक्जेंडर कनिंघम ही थे, ठीक है। तो ये सब तो हो गया about archaeological survey of India, जिसके द्वारा ये शिवलिंग ढूंढा गया वियतनाम में। और अगर मैं बात करता हूँ जो ये आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है, इसकी पेरेंटल ऑर्गेनाइजेशन जो इसकी है वो है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर, ठीक है, ministry of culture government of India के अंदर जो है ये वर्क करता है। और करंटली जो मिनिस्टर ऑफ कल्चर हैं वो हैं प्रहलाद सिंह। तो मिस्टर प्रहलाद सिंह जो हैं वो हैं minister of culture of government of India. तो ये सब आप इस चीज़ के बारे में याद रखिएगा आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की कि अठारह सौ इकसठ में एस्टेब्लिशमेंट ईयर है अलेक्जेंडर कनिंघम द्वारा, और प्रेजेंटली जो मिनिस्टर ऑफ कल्चर हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के वो हैं प्रहलाद सिंह। तो ये सब चीज़ें याद करने वाली हैं गाइज। तो अभी इस वीडियो में इतना ही गाइज। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर इनकेस आपको ये वीडियो अच्छी लगी है गाइज तो इस वीडियो को लाइक कर दो गाइज, ठीक है, इस वीडियो को लाइक करो और शेयर करो इसे अपने दोस्तों के साथ, और अपने शेयर करो इसे, और कमेंट सेक्शन में बताओ गाइज अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, या अगर आप चाहते हैं कि हम किसी और भी करंट अफेयर्स से रिलेटेड टॉपिक पे वीडियो बनाएं तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में उस टॉपिक का नाम नेम लिख लीजिए, हम उसमें पूरा डिस्क्रिप्टिव वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। और इस चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करना क्योंकि इसमें करंट अफेयर्स से रिलेटेड वीडियोज हमेशा ऐसे ही आते रहेंगे आगे भी, और बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि कोई भी नई वीडियो आए तो आप तक उसकी नोटिफिकेशन पहुंच जाए और आप सबसे पहले उस वीडियो को देखें और करंट अफेयर्स से अप टू डेट रहें। तो इसी के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं guys. Thank you, thank you for watching. जय हिंद।